नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूँ रोली। आप सबका स्वागत है हमारे चैनल jeera kitchen में। आज मैं आपके लिए बहुत ही स्वादिष्ट, बिल्कुल सॉफ्ट til ke laddu की recipe लेकर आई हूँ, जिसे आप sesame laddu भी बोलते हैं। ये बहुत ही सॉफ्ट til ka laddu बनकर तैयार हुआ है, क्योंकि मैं उसमें til और गुड़ के अलावा दो बहुत ही हेल्दी और टेस्टी इंग्रेडिएंट और डाले हैं। तो वीडियो को फुल वॉच ज़रूर कीजिए। तो आप ये देख रहे हैं ना, ये लगभग डेढ़ पाव तक til है और लगभग ये आधा किलो गुड़ है, क्योंकि मैं यहाँ पर थोड़ा सा कम नहीं, एक छोटी कटोरी भुनी हुई मूंगफली लिए हैं और आधी कटोरी बादाम है। सबको मैं पीस लें, दरदरा पीस लूँगी मिक्सर जार में। देखिए, आप बादाम तो आप टोटली चाहे तो स्किप कर सकते हैं, मैं सिर्फ इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि ये लड्डू मेरे बेटे को बहुत ज़्यादा पसंद है। तो बच्चे वैसे तो बादाम खाने में बहुत नखरे करते हैं, लेकिन इसके साथ आराम से खा लेंगे, तो मैं इसलिए डाल रही हूँ। आप चाहें तो सिर्फ मूंगफली अकेले डालेंगे तो भी इससे लड्डू बहुत ही सॉफ्ट बनता है। वैसे कभी-कभी क्या होता है कि जब हम til ka laddu बनाते हैं तो कभी-कभी टाइट हो जाता है, उसे आप हाथ से तोड़ेंगे तो टूटता नहीं है, लेकिन अगर आप उसमें पिसी हुई मूंगफली डालेंगे, पिसा हुआ बादाम डालेंगे तो बहुत ही टेस्टी, बहुत हेल्दी और बहुत सॉफ्ट बनकर तैयार होता है। तो ये til को मीडियम फ्लेम पर भून लेना है। जब ये भूनता है ना तो इसमें एक अच्छी खुशबू आने लगती है और ये थोड़ा सा फूल जाता है और तड़कता है, तो पता चल जाता है ये भुन गया है। ये til जो देख रहे हैं, ये til मेरे खेत की ऑर्गेनिक til है, देसी til है खेत की। आप बाज़ार से लेंगे तो आपको ऐसी वाली भी मिल जाती है, एकदम सफ़ेद वाली जो है वो वाली भी मिल जाती है। तो मैं गुड़ को पहले ही रख दी थी, सिर्फ आधी गिलास से भी कम पानी डालकर मेल्ट होने के लिए। देखिए गुड़ पूरी तरह से मेल्ट हो गया, कोई तार नहीं बनाना है। अगर गलती से ज़्यादा गाढ़ा हो गया थोड़ा सा पानी और डाल के मुलायम कर लीजिएगा, नहीं तो टाइट हो जाता है। तो गाढ़ा बिल्कुल नहीं करना है, बस जैसे ही गुड़ मेल्ट हो जाए आप उसमें ये पिसा हुआ बादाम, पिसी हुई मूंगफली और भुनी हुई til डाल दीजिए। til डालकर सबको चला दीजिए। बस जैसे ये ठंड, अभी आपको लग रहा होगा ये बहुत ज़्यादा पतला है ना, लेकिन जैसे ही ठंडा होगा बिल्कुल बनने की कंडीशन में, लड्डू बनाने की कंडीशन में आ जाएगा। तो पूरी til सब कुछ डालकर, अभी ये थोड़ा सा गीला गीला लग रहा है, लेकिन जैसे ही ठंडा होगा तो ये देखिए दो तीन घंटे बाद मैं रख दी थी, दो तीन घंटे बाद ये देखिए एकदम बिल्कुल लड्डू बनाने की कंडीशन में आ गया है। तो हाथ में आप घी लगाकर, घी लगाने से क्या होता है बार बार चिपकता नहीं है, नहीं तो ये लड्डू बनाते समय चिपकने लगता है। बहुत लोग पानी भी लगाते हैं, लेकिन अगर आपको चाहते हैं कि आपका लड्डू लंबे समय तक चले और टेस्ट बिल्कुल ना बदले तो आप घी लगाइए। तो ये देखिए साइज आप छोटी बड़ी जैसे भी चाहें वैसे कर सकते हैं। मैं थोड़ी मीडियम साइज़ में बना रही हूँ क्योंकि इतना ज़्यादा है और मुझे अकेले बनाना है, तो इसलिए मैं जल्दी जल्दी मीडियम साइज़ में बना ले रही हूँ। आप चाहें तो जस्ट इसका आधा साइज़ भी रख सकते हैं।
तो है ना कितना आसान। अगर आप मूंगफली भुनी हुई पीस कर डालेंगे तो आपका लड्डू बहुत ही मुलायम बनेगा, हेल्दी तो बनेगा ही बनेगा। बादाम डालना टोटली ऑप्शनल है, आप चाहे तो डालें चाहे तो ना डालें। अगर आप मेरे बच्चे की तरह आपके बच्चे भी ये लड्डू खाना पसंद करते हैं तो आप इसमें बादाम ज़रूर डालिए, क्योंकि बच्चे लड्डू खाएंगे तो उसके साथ हेल्दी चीज़ें भी खा लेंगे। तो देखिए ना फटाफट बन कर ये सीजनल लड्डू तैयार हो गया है। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक शेयर, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करने के बाद बगल में जो बेल आइकन है उसको प्रेस करके ऑल पे टिक कर लीजिएगा, ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। और बहुत जल्द हमारे चैनल पर गुड़ तिल की चिक्की की recipe आने वाली है, तो वीडियो को ज़रूर देखते रहिए। फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।